नमस्कार दोस्तों JRB solution पर आपका एक बार फिर स्वागत है। No formula no trick only solution. So guys आइए हम आगे बढ़ते हैं आज के रक्त और संबंध। इस अभ्यास जो हम पाठ कर रहे थे, इसमें आज आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, हमारे पास कुछ और एमसीक्यूज है, जिसमें हमें एग्ज़ाम सेंटर में जब हम सॉल्व करते हैं तो हमें कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। उसके लिए आज हम फिर से हल करेंगे उस प्रकार के प्रश्नों को। तो आइए दोस्तों, चलते हैं हम। तो क्वेश्चन हमें क्या दिया है? क्वेश्चन दिया है, हमें क्वेश्चन दिया है कि A A plus B A B का भाई है। तो इन दोनों में क्या एक संबंध दर्शाया जा रहा है कि ए और बी का भाई है। ऐसे ही ए माइनस बी, यदि हमें माइनस का जो चिन्ह है कभी मिला तो ए बी की बहन है। ए इंटू बी, इसमें क्या है? इंटू, इंटू का क्या दर्शा रहा है? जो इंटू का जो सिंबल है ये दर्शा रहा है कि ए बी का पिता है। ए तो दोस्तों ये जो भाग का सिंबल है, भाग देते हैं, ए भाग बोलते हैं बी का, तो ए बी की माता है। जो भाग का सिंबल है ये हमें दर्शाता है कि ए इंटू ए बी की माता है। तो दोस्तों हमें इस तरीके के प्रॉब्लम्स को जब एग्जाम सेंटर में देते हैं, एग्जाम देते हैं, उसमें भी क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए हम देखेंगे कि हमें क्या करना है। सबसे पहले हमें याद देखना है कि प्लस का चिन्ह क्या दर्शा रहा है, ए बी का भाई है। तो हम देखेंगे कि प्लस का जो चिन्ह है, तो दोस्तों हम देखेंगे कि जो प्लस का है, प्लस का सिंबल है ये भाई को दर्शाता है, माइनस का सिंबल है बहन को दर्शाता है, इंटू का जो सिंबल है यानी गुणा का जो सिंबल है ये पिता को दर्शाता है और भाग का जो सिंबल है वो माता को दर्शाता है। तो दोस्तों हम इस प्रकार के एमसीक्यू पर जा चलते हैं, इनको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे हैं। तो हमारे पास फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन दर्शाता है कि आर बेटी है पी की। तो दोस्तों आर बेटी है पी की कौन दर्शा रहा है, यानी अपने पास क्या आना चाहिए? तो हमें पता है कि पिता, यानी पिता, तो दोस्तों इसमें क्या आना चाहिए, तो हम कह सकते हैं यहाँ पे आना चाहिए पी तो पिता को कौन दर्शा रहा है? क्योंकि बेटी बोला है तो बेटी माँ की बेटी भी हो सकती है और पिता की बेटी भी हो सकती है। तो दोस्तों हमें दर्शा रहा है पी तो हमें देखना है पहले पी पे फोकस करना है कि पी क्या है। तो हम देखेंगे ए इंटू बी यानी ए बी के पिता है। तो पी इंटू आर होगा जहाँ, वहाँ होगा, यानी पी आर के पिता है। तो दोस्तों हम फ़र्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑब्जेक्टिव पे चलते हैं। फ़र्स्ट पे क्या है? पी इंटू क्यू तो दोस्तों पी इंटू क्यू यानी पी कौन है? हमें दिया है P Q P into Q तो दोस्तों हम कह सकते हैं पी इंटू क्यू क्या है? ए ए इंटू बी यानी ए बी के पिता है। तो कह सकते हैं P into Q P Q के पिता है। जैसा कि यहाँ पे देखेंगे पी क्यू के P into Q P Q के पिता है। दूसरा हमें दिया है क्यू प्लस आर तो ए प्लस बी तो प्लस का चिन्ह क्या दर्शाता है हमें? भाई को। तो क्यू प्लस आर तो यहाँ पर क्या करेंगे? क्यू आर का भाई है। तो सेकंड है क्यू प्लस आर तो क्यू आर का भाई है। और दोस्तों यहाँ पर है आर प्लस एस तो आर प्लस एस क्या है? यहाँ पर देखेंगे हम ए प्लस बी यानी ए बी का भाई है तो यहाँ पर भी वही देखेंगे आर प्लस एस तो जो देखेंगे ना दोस्तों, यहाँ पर देख लेंगे आर प्लस एस क्या है? आर क्यू का भाई है। तो दोस्तों यहाँ पर एक गलत हो जाएगा। दोस्तों ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें क्वेश्चन में क्या है, हमें प्रश्न में पहले ही दिया, दी गई है कि आर बेटी, आर बेटी है पी की, तो आर तो एक लड़की है ना, तो लड़की भाई कहाँ से हो सकती है? दोस्तों हमें यहीं पे तो देखना है लड़की भाई कहाँ से हो सकती है, तो लड़की है, ये बहन हो सकती है, भाई नहीं हो सकती है। क्वेश्चन गलत हो गया यहाँ पर। सेकंड पे चलते हैं, इसको देखते हैं पी प्लस क्यू। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे हम पी प्लस क्यू, ठीक है, पी क्यू का भाई है, ठीक है, पी क्यू का भाई हो सकता है, हमें तो बेटी से मतलब है ना, तो क्यू माइनस आर, तो माइनस पे चलते हैं, ए बी की बहन है। तो दोस्तों ये यहीं पे गलत हो जाता है, क्योंकि हमें दिए दिया है क्वेश्चन में आर बेटी है पी की, जब बेटी पी की है, आर बेटी है पी की, तो पी और क्यू तो भाई है, तो भाई की बहन कैसे हो सकती है? या तो ये चाचा भतीजी में आएगी। तो दोस्तों ये गलत भी यहीं पे हो जाता है। थर्ड पे चलते हैं हम, तीसरे को देख लेते हैं। दोस्तों मैं सिखा रहा हूँ, हम जो हमारे पास ऑब्जेक्टिव रहते हैं हम इनसे कैसे कर सकते हैं, इनसे भी क्वेश्चन किया जा सकता है और डायरेक्ट डायरेक्ट भी किया जा सकता है क्वेश्चन, वो भी मैं बताऊंगा अभी। सेकंड ट्रिक क्या है, जो सेकंड एक प्रकार से वर्क करना है हमें, वो क्या करना है, तो P into Q, तो जो इंटू का है ना P into Q यानी ए बी के पिता है, तो P Q के पिता है। Okay, Q plus R, Q plus R क्या है, तो ये कंडीशन यहाँ पर तो सेटिस्फाई है कि P Q के पिता है, लेकिन यहाँ पर है प्लस, तो Q यानी ए बी का भाई है, तो जो Q है ये R का भाई है, Q R का भाई है, ठीक है। कंडीशन ये भी सेटिस्फाई होती है क्योंकि जो Q है ये R का भाई हो सकता है, Q है ये Q R का भाई हो सकता है। यहाँ पे देख लेंगे तो दोस्तों हम कह सकते हैं ना पी क्यू के, P इंटू क्यू, तो पी क्यू के पिता है। तो दोस्तों Q plus R, Q R का भाई है और R minus S इसके अकॉर्डिंग R यानी आर एस की बहन है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लेंगे, तो दोस्तों P into Q, P Q के पिता है, Q plus R, Q R का भाई है। अब हमें रिलेशन क्या दिखाना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे। दोस्तों हमसे क्वेश्चन कह रहा है कि आर, आर बेटी है पी की, तो दोस्तों पी और आर में क्या संबंध है, पी और क्यू में क्या संबंध है, बाप ये पिता है ना, क्यू के पिता है पी, तो जब और क्यू और आर क्या है, ये बहन भाई है। तो दोस्तों जब ये बहन भाई है, यदि पी क्यू का पिता है और ये इसकी बहन है, आर इसकी क्यू की बहन है, तो ये दोनों माता पिता और बेटी हुए कि नहीं हुए। तो दोस्तों I hope guys आपको समझ आया होगा। दोस्तों हमारा आंसर आ जाएगा थर्ड, हमारा आंसर आ जाएगा थर्ड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों हमसे सेकंड क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन बताता है पी दादा है एस का, तो पी दादा है एस का। तो दोस्तों हम देखें, दोस्तों हम इसमें ऑब्जेक्शन भी सॉरी ऑब्जेक्टिव ही देखेंगे पहले। तो P plus S, तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि दोस्तों हमने पहले ही देखा है कि दोस्तों ये देखेंगे ए इंटू है, क्वेश्चन में क्या है, पी, पी प्लस क्यू, तो प्लस में तो भाई आता है, हमें पता है। तो दोस्तों ये तो हो ही नहीं सकता, पी प्लस में दादा का रिलेशन दर्शाना है या भाई का दर्शा रहा है। सेकंड पे चलते हैं दोस्तों, P into Q, P into Q, तो दोस्तों हम यहाँ पे देखेंगे पी इंटू क्यू इंटू किसका रिलेशन दर्शा, यानी पी ए बी के पिता है, यानी पी क्यू के पिता है। दोस्तों हम देख सकते हैं इसमें पी क्यू के पिता है और क्यू इंटू आर, तो क्यू आर के पिता है और आर प्लस एस, तो एस प्लस का चिन्ह हमें दर्शाता है जो ए बी का भाई है, यानी इसमें हमें बताया जा रहा है क्वेश्चन में कि जो आर है एस का भाई है। तो दोस्तों हम कुछ इस प्रकार देख लेंगे इस क्वेश्चन में, P Q, P into Q, P Q के पिता है, जैसा कि हमें क्वेश्चन दर्शा रहा है P into Q, P Q के पिता है, Q into R, Q R यानी क्यू इंटू आर तो क्यू आर के पिता है, R plus S, R S का भाई है। तो दोस्तों इसमें रिलेशन कुछ ऐसा बन जाएगा, पी पिता है क्यू के और क्यू पिता है आर के, और ये दोनों भाई है। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि इसमें आर में और एस में रिलेशन क्या बन जाएगा हमारा, दादाजी हुए कि नहीं हुए, क्योंकि पिता के पिता के पिता क्या होते हैं, दादाजी। दोस्तों हम कह सकते हैं कि ये हमसे दो पीढ़ी, एक पीढ़ी पिता की और एक पीढ़ी और ऊपर, यानी दो पीढ़ी ऊपर जा रहे तो दो पीढ़ी हमसे ऊपर जाएँगे तो क्या हो जाएँगे, दादा, क्योंकि एक पीढ़ी में पिता आते हैं तो ये पिता हुए, यानी एस के पिता यदि पूछा जाता तो क्यू आता, तो एक तो क्यू हो गई, क्यू एस के पिता हुए और एस के पिता यानी क्यू के पिता के पिता क्या हुए, तो एस के पिता के पिता हुए पी, तो पी एस के क्या हुए, दादाजी। तो I hope दोस्तों आपको समझ आया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बताता है कि पी मामा है एस का। तो दोस्तों देख लेते हैं, हमारे पास सिर्फ यही क्वेश्चन है, इसी का ही क्वेश्चन है दोस्तों जो मैं करवा रहा हूं, और इसमें हम देख लेंगे कि कौन है, यानी निम्न में से कौन बताता है कि पी मामा है एस का। तो P plus Q, P plus Q, P Q का भाई है, Q minus R, Q minus R क्या है, तो देख लेंगे हम यहाँ पर माइनस का है बहन के लिए Q minus R, P R का भाई है क्यू माइनस आर, तो क्यू आर की बहन है और ये माता के लिए, तो ये माता है। तो दोस्तों हमारे लिए क्वेश्चन दिया है, कुछ इस प्रकार दिया है, क्या हमें बताना है पी मामा है एस का, तो कैसे होगा? तो दोस्तों हम कह सकते हैं जैसा कि क्वेश्चन में है कि पी क्यू, पी प्लस का चिन्ह लेते हैं भाई के लिए, पी क्यू का भाई है और माइनस का जो सिंबल है वो बहन के लिए आता है, तो क्यू आर की बहन है और जो भाग का जो सिंबल आता है तो आर एस का, आर आर एस की माता है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार है, देख लेते हैं। तो दोस्तों देख लेते हैं P plus Q, P Q का भाई है, R minus Q minus R, Q R की बहन है, आर आर एस की माता है। तो दोस्तों हम देख लेंगे इसका पी और क्यू, तो पी क्यू की तो बहना है, तो हम कह सकते हैं कि ये भाई है। तो दोस्तों ये क्या है, पी क्यू का भाई है, तो हम कह सकते हैं ना दोस्तों, ये देखो पी क्यू, पी क्यू का भाई है, तो ये दोनों तो भाई हो गए और इन दोनों की बहन कौन है, क्योंकि क्यू की आर, क्यू आर की बहन है। यदि क्यू आर की बहन हो सकती है तो दोस्तों ये देखो क्यू माइनस आर यानी क्यू माइनस आर की क्यू आर की बहन है, तो जब क्यू आर की यदि बहन हो सकती है तो पी की भी बहन ही है, क्योंकि ये दोनों तो भाई हैं। तो एस यानी बहन के बेटा क्या होता है, बहन का बेटा क्या होता है, भांजा, और इस भांजे का यानी माँ के, क्योंकि आर और एस में जो रिलेशन है, आर एस का बेटा है या एस जो आर है एस की माँ है, तो एस और पी और एस क्या हुआ, मामा, पी कौन हुआ, मामा हुआ। तो दोस्तों हमें क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि पी एस का क्या है, मामा कैसे हुआ, तो हम बता सकते हैं दोस्तों कि इसका आंसर नंबर आ जाएगा first, P plus Q, Q minus R, R भाग एस। तो इस प्रकार से पी, पी मामा है एस का। I hope दोस्तों आज का, आज की क्लास आपको मजा आएगा, अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कुछ और मेथड करवाऊंगा, कुछ और टॉपिक लेके आऊँगा। तो दोस्तों JRB solution को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you, thank you for the watch.